नमस्कार दोस्तों, आज का ये वीडियो पूरे मेजरमेंट के सहित यानी कि लंबाई चौड़ाई सहित वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग आपके लिए मैं लेके आया हूँ। बहुत से लोगों के कमेंट आ रहे थे कि सर ऐसा वीडियो बनाओ जिसमें सारी लंबाई चौड़ाई हो ताकि हमारे यूज़फुल हो, क्योंकि सभी पैसे दे के प्लान नहीं बनवा सकते हैं। बहुत से भाई बंधु ऐसे होते हैं, तो उनकी सुविधा के लिए ये वीडियो बनाया गया है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, वीडियो बनाने का उद्देश्य आपकी हेल्प करना है। तो सबसे पहले देखिए, प्लाट की जो चौड़ाई है वो 20 फीट है दोनों तरफ से, 40 फीट इसकी लंबाई है। एक सबसे विशेष चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, हर इंसान के प्लाट का अलग-अलग वास्तु होता है, अलग-अलग मेजरमेंट होता है। मेरा उद्देश्य आपको बेस्ट आइडिया देना होता है, ठीक है। तो मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूँ कि आप इस अकॉर्डिंग एक बेस्ट प्लान बना सकते हैं। सबसे पहले देखिए, 20 फीट आगे से चौड़ाई है, 20 फीट पीछे से चौड़ाई है, 40 फीट दोनों तरफ से लंबाई है प्लाट की। प्लाट का जो फेस है वो उत्तरमुखी घर है, यानी कि नॉर्थ फेसिंग प्लाट है। आगे जो रोड जा रही है वो उत्तर दिशा में जा रही है, पीछे की तरफ दक्षिण यानी कि साउथ दिशा है, इधर आपके पूर्व दिशा है और इधर पश्चिम दिशा है, ठीक है। अब आपको वास्तु के अकॉर्डिंग घर बनाना है। सबसे पहले हमने गेट, गेट से हम एंटर करते हैं। यहाँ पर लोहे का गेट लगेगा। एंटर करते ही 10 बाई 10 की पार्किंग आई है, छोटी फोर व्हीलर गाड़ी आराम से आप पार्क कर सकते हैं, ठीक है। पार्किंग एरिया आराम से अपनी स्कूटी बाइक कोई भी आप पार्क कर सकते हैं। आप पार्किंग एरिया घर में नहीं रखना चाहते तो 10 बाई 10 का आप बरामदा आगे रखिए, बैठक हो जाएगी। आराम से आप अपना कोई भी सिंगल बेड, बेड वगैरह या सोफे वगैरह कोई भी यहाँ पर लगा के इसको यूज कर सकते हैं। इस साइड में आप देखेंगे तो सीढ़ियाँ दी गई है, वास्तु के अकॉर्डिंग सीढ़ियाँ छत के ऊपर जाके खुलेगी, ठीक है। आगे आप 2.5 फीट का, 3 फीट का आगे आप जो छज्जा है वो निकाल सकते हैं घर में। घर का जो एलिवेशन होगा वो बहुत शानदार रहेगा। 20 बाई 40 में आप घर बना रहे हैं, बट आप ऐसा लगेगा कि आपने महल ही बनाया, क्योंकि बहुत अच्छे से प्लान को रेडी किया गया है। अब देखिए, घर के अंदर एंटर करने के लिए मेन जो गेट है घर का यहाँ पर लगेगा। इससे जैसे ही एंटर करते हैं तो ये आपका आंगन यानी कि हॉल है, 10 बाई 15 फीट 8 इंच का हॉल रहेगा। वास्तुशास्त्र का ये नियम होता है कि वास्तु के अकॉर्डिंग अगर आप घर बना रहे हैं तो आपका जो पूजा घर होगा वो यहाँ पर होगा। पूजा घर आपको यहीं देना है जहाँ स्वास्थ्य का निशान है। एक खिड़की आपको बाहर की तरफ निकालनी है पार्किंग एरिया में, ठीक है। पार्किंग एरिया में खिड़की निकलने के बाद आंगन से आप इधर एंटर करते हैं तो एक गेट यहाँ लगेगा और एक 9 फीट 6 इंच बाई 10 फीट का एक कमरा दिया गया है, जिसकी एक खिड़की बाहर पार्किंग की तरफ खुल रही है। एक खिड़की आप इधर खोल सकते हैं, ठीक है। इसके अंदर अटैच लेटरिन बाथरूम है, 6 फीट 8 इंच बाई 4 फीट का अटैच लेटरिन बाथरूम दिया गया है, जिसका गेट यहाँ लग रहा है। ये अटैच लेटरिन बाथरूम, पीछे वेंटिलेशन का विंडो हो जाएगा और रूम का गेट यहाँ पर है। अब आंगन से आप इधर एंटर करते हैं तो एक लेटरिन बाथरूम दिया गया है, छः बाई छः बाई पाँच फीट का ये लेटरिन बाथरूम रहेगा। इसका वेंटिलेशन विंडो इस साइड में हो गया है पीछे की तरफ, ठीक है।
इसका ये कॉमन है, गेट यहाँ पर लग जाएगा आराम से। इधर आप एंटर करते हैं तो ये आपका अग्निकोण में किचन है, आठ फीट बाई आठ, नौ फीट आठ इंच का। पीछे ओपन स्पेस छोड़ा गया है वेंटिलेशन के लिए, आप चिमनी वगैरह कुछ भी सेट कर सकते हैं। एक खिड़की आपके इधर खुल जाएंगी, इधर आप खोलना चाहें तो इधर भी आप खोल सकते हैं। अब देखिए आंगन से इधर एंटर करते हैं तो इस कमरे का गेट यहाँ लग रहा है। कमरे का जो रूम का मेजरमेंट है ग्यारह बाई तेरह फीट है। एक बड़ी खिड़की इधर खोल सकते हैं आप आराम से, रूम का काफ़ी अच्छा वेंटिलेशन हो जाएगा। टोटल आपका जो घर बनेगा 800 स्क्वायर फीट में बन जाएगा। दोस्तों प्लाट चाहे आपका छोटा हो, प्लाट चाहे बड़ा हो, देखिए अपना घर तो अपना ही घर होता है, एक कमरे का घर ही महल होता है। तो घर का में अगर आप एक भी कमरा बना रहे हैं तो वो वास्तु के अकॉर्डिंग बनाएं, महल बनते देर नहीं लगेगी। ठीक है, थोड़े बहुत खर्चे जो नक्शे का खर्चा लगता है उसके चलते अगर आप लाखों रुपए बर्बाद करें तो आपसे मूर्ख इंसान कोई नहीं है। प्लान आप चाहे किसी से बनवाएं, आप हमसे प्लान बनवा सकते हैं, व्हाट्सएप पर हमारे नंबर दिए गए हैं, आप किसी से भी बनाएं जो आपको सुविधाजनक लगे, मगर वास्तु के जानकार से प्लान बनवाएं। ठीक है, हम ये नहीं कहते आप हमसे बनवाएं, आप किसी से भी बनवा सकते हैं। हमारी यही राय है, वास्तु के जानकार से बनवाएं ताकि आपके जो सपने हैं वो जल्दी पूरे हों, आपका जो हेल्थ और वेल्थ है वो धन धान्य से भरपूर रहे। तो यही हमारी कामना है। आज के वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। जय हिंद।